How to add white border on Instagram. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किसी भी फ़ोटो में White Border कैसे ऐड कर सकते हैं अपने इंस्टाग्राम पर अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इस फ़ोटो में White Border ऐड कर रखा है। तो आप कैसे कर सकते हैं ये आइए जानते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उसके लिए सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद ऊपर आपको सर्च करना है पिक्सार्ट। ये सर्च करेंगे तो ये ऐप आ जाएगा, इसे इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद आपको इंस्टॉल करने के बाद अपनी आईडी बनानी है इस ऐप पर। तो यहाँ पर हमने इंस्टॉल कर रखा है, इसे ओपन कर लेते हैं। तो जब आप अपनी आईडी बना लेंगे, यहाँ पर इस तरह से आपको कुछ ऑप्शंस शो होने लगेंगे और नीचे आपको एक प्लस का आइकन मिल जाएगा। इस तरह से बीच में आपको इस प्लस के आइकन पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट आ फ़ोटो का, इस पर टच कर दीजिए। उसके बाद जिस भी फ़ोटो में आप White Border ऐड करना चाहते हैं उस फ़ोटो पर टच कर दीजिए। उसके बाद ऐड आएगा तो कट कर दीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से फ़ोटो आने लगा है। और नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो यहाँ पर आपको इस तरह से आगे करना है और उनमें से एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिस पर लिखा हुआ है फिट, तो आपको इस फिट वाले ऑप्शन पर टच कर देना है। उस पर टच करते ही यहाँ पर अब आप देख सकते हैं White Border ऐड हो चुका है। अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वाइट सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट वाइट ही सेलेक्ट हो जाएगा। तो आपको बस फ़ोटो को सेव कर लेना है। ऊपर एक राइट का ऑप्शन मिल जाता है, राइट पर टच कर दीजिए। उसके बाद एक एरो का ऑप्शन आ जाएगा, एरो पर टच कर दीजिए। उसके बाद इसे कट कर देना है और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं एक सेव का ऑप्शन आ चुका है। सेव पर टच करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा save picture on your device, इस पर टच कर दीजिए। यहाँ पर ऊपर डन कर दीजिए। अब आप अपनी गैलरी में चेक कर सकते हैं, वो फ़ोटो आ जाएगा। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ़ोटो आ चुका है और White Border ऐड हो चुका है। तो इस तरह से आप किसी भी फ़ोटो में White Border ऐड कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पर अपलोड कर सकते हैं।